आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर कस्टम इंडिकेटर बना के दिखाऊंगा with ChatGPT help. ChatGPT का जो मैं अकाउंट यूज़ कर रहा हूँ वो प्रो अकाउंट यूज़ कर रहा हूँ एंड आप चाहो तो फ्री के साथ भी ट्राई कर लेना, बट मैं ये कहूँगा कि आप बीस डॉलर के इन्वेस्टमेंट करके प्रो अकाउंट ले लेना, जिससे आपको इससे काफ़ी सारे बेनिफिट मिलेंगे। तो मैं जो ChatGPT यूज़ करने वाला हूँ, chatgpt 4o use करने वाला हूँ, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा एंड आपके सामने एक कस्टम इंडिकेटर बनाऊंगा एंड आप भी अपनी कस्टम थियरी पे कुछ भी बना सकते हो जो आपका दिल करे, बस आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा। तो एक डेमो दे रहा हूं, आपको समझने की कोशिश करनी पड़ेगी। तो सबसे पहले हम अपने TRADINGVIEW अकाउंट पे आएंगे जो कि मैंने राइट साइड में खोल रखा है और यहाँ एक ऑफिशियल इंडिकेटर ऐड करूंगा। तो ऑफिशियल इंडिकेटर ऐड करने के लिए मैं इंडिकेटर पैनल पे क्लिक करूंगा एंड यहाँ पर जाने के बाद मैं EMA type करूंगा, EMA। जैसे EMA type करा तो टेक्निकल के अंदर जो ऑफिशियल TRADINGVIEW का इंडिकेटर है, टेक्निकल के अंदर हमें मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल मिल रहा है, इसे हम कॉपी कर लेंगे। आप चाहो तो नीचे वाले को भी कॉपी कर सकते हो, बट मैं इसे कॉपी कर रहा हूँ, इसे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करते ही के साथ ही क्या होगा, ये चार्ट पे ऐड हो गया। आपको ये चार्ट पे दिख रहा है, इस तरीके से एक लाइन से ऐड हो गया। अब चाहें तो हम दो मूविंग एवरेज ऐड करके अलर्ट्स लगा सकते हैं, बट मैं इसको अपने हिसाब से तैयार करना चाहता हूं, इसलिए मैं आपको इसे अपने हिसाब से दिखाऊंगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस इंडिकेटर पे जाएंगे, सोर्स कोड पे। ये सोर्स कोड पे हमने क्लिक करा। जैसे हम सोर्स कोड पे क्लिक करेंगे कोड आ गया। इस कोड को मैं कॉपी करूंगा। कॉपी करने के बाद ChatGPT पे जाऊंगा और यहां पर मैं बोलूंगा please add second EMA line with alerts, और मैं इसको नीचे डाल देता हूं। एंड इस तरीके से मैंने इसे नीचे डाला एंड इंटर मार दिया। अब ये मेरे को कोड लिख के देगा एंड मैं इसका कोड देख लेता हूं क्या लिख के दे रहा है ये। तो इनने मेरे को कोड लिख के देना शुरू कर दिया, जैसे कि मैंने इसे बताया। तो इनने मेरे पास जो थी पहले एक लाइन थी EMA की, अब मैंने इसे बोला भाई दो मूविंग एवरेज चाहिए तो उसमें अलर्ट चाहिए crossing up and crossing down में। मैंने शॉर्ट में बोला, आप देख सकते हो, और ये मेरे को कोड बना के तैयार कर रहा है। तो अब ये इनने मेरे को कोड बना के दे दिया है। अब मैं इसे कॉपी करूंगा और फिर मैं आपको दिखाता हूं। तो मैं इसे कॉपी बटन से कॉपी कर लेता हूं एंड यहां पर जाने के बाद मैं ओपन पे क्लिक करूंगा, न्यू इंडिकेटर पे क्लिक करूंगा, एक स्क्रैप से कोड आ जाएगा, मैं इसे पेस्ट कर दूंगा और ऐड टू चार्ट कर दूंगा। जैसे ऐड टू चार्ट करूंगा यहां पर ये कंप्लीट हो जाएगा। यहां पर एक एरर आ गया, एरर के अंदर आया है टाइम फ्रेम। ये कह रहे हैं can not include time frame. इस इंडिकेटर के अंदर हुआ क्या है कि इन्होंने टाइम फ्रेम को भी ऐड कर दिया है। इस पैरामीटर को मैं हटा देता हूं क्योंकि इसकी जरूरत नहीं है, ये थोड़ा सा एडवांस पैरामीटर हो जाता है, तो मैं टाइम फ्रेम को हटा देता हूं। ये दो लाइन है, इसके अंदर आप देख सकते हो मैं क्या हटा रहा हूं। मैंने ये हटाया और ऐड टू चार्ट करा, फिर से मैंने ऐड टू चार्ट करा। आप नीचे देखोगे ये कंप्लीट होने के बाद ये आ गया एडिट टू चार्ट, ये चार्ट पे ऐड हो गया है। अब क्या करता हूं मैं, मैं पहले वाले इंडिकेटर को जो ऑफिशियल था उसे ऑफ कर देता हूं, सेकंड वाला हमारा ऐड नहीं हुआ था इसे रिमूव कर देता हूं। अब हमारे पास दो इंडिकेटर, दो एक इंडिकेटर के अंदर दो मूविंग एवरेज डल गई है।
और अगर मैं अगर इसमें दिखाऊं तो दोनों मूविंग एवरेज को आप अपना इनपुट दे सकते हो। इन्होंने जो बाय डिफॉल्ट लिया है नाइन लिया है और ट्वेंटी वन लिया है। ऐसे आप कोई भी इंडिकेटर बना सकते हो। अब थोड़ा सा इसमें एडवांस जाते हैं। एडवांस के अंदर हम क्या बोलते हैं, जैसे कि मैंने इसमें अलर्ट्स भी ऐड करने को बोला था तो इन्होंने अलर्ट्स भी ऐड कर दिए होंगे। अगर हम देखें तो कंडीशन में अगर मैं इंडिकेटर ले लेता हूं तो इन्होंने एक अलर्ट्स फंक्शन ऐड कर दिया है और दो अलर्ट्स ऐड कर दिए। तो दोनों अलर्ट्स मेरे काम के। अलर्ट्स फंक्शन थोड़ा सा एडवांस हो जाता है, इसके बारे में मैं आज नहीं बता रहा आपको। आपके दो अलर्ट्स ऐड कर दिए जिसमें इन्होंने crossing up and crossing down में आपके दो अलर्ट्स बना दिए। अब मैं चाहता हूं दो अलर्ट्स तो बना दिए, पर मैं चाहता हूं भाई इन्होंने अलर्ट्स तो बना दिए कस्टम अलर्ट्स, पर इन्होंने कहीं भी ये लिखा नहीं है लॉन्ग एंड शॉर्ट। तो मैं इस कोड को दोबारा से लूंगा, कॉपी कर लूंगा एंड ChatGPT पे जाऊंगा और ChatGPT पे जाने के बाद फिर से मैं एक प्रॉम्प्ट लिखूंगा जो आपके साथ, तो आप देख सकते हो मैंने एक प्रॉम्प्ट लिखी है, please please create plot shape in this code. मैं जो इसे कोड दे रहा हूं इसके अंदर प्लॉट शेप जरूर ऐड करें एंड मैं दोबारा से वो कोड डाल देता हूं एंड इंटर मार देता हूं। जैसे इंटर मारूंगा ये फिर से मेरे को कोड लिख के देगा। एंड जैसे मैंने आपको बताया था ऊपर देख सकते हो chatgpt four O use कर रहा हूं मैं, तो आप देखोगे ये मेरे को कोड लिख के दे रहा है जिसके अंदर क्या होगा, पहले क्रॉस ओवर पे अलर्ट्स तो ऐड कर दिए पर यह कहीं दिखा नहीं रहा अलर्ट्स को। तो उस चीज को करने के लिए कि भाई बाय एंड सेल के जो प्लॉट शेप होती है वो मेरे को मिलनी चाहिए। प्लॉट शेप जो बाय एंड सेल या शॉर्ट एंड लॉन्ग दिखता है वो है। एंड इनने मेरे को कोड दे दिया एंड मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ एंड कॉपी करने के बाद दोबारा से ऐड करता हूँ and add update update on chart कर देता हूँ। जैसे अपडेट ऑन चार्ट करूंगा यहाँ पर एडिट टू आ जाएगा अपडेट your chart and मैं इस पे जाऊंगा, इसे स्क्रॉल डाउन करूंगा तो आप देखोगे तो इनने मेरे को अलर्ट्स दे दिए। अगर आप अलर्ट्स देखोगे, मैं अगर इसे मूव अप करके दिखाऊं तो आपके सामने देखो कुछ इस तरीके से दिख रहा है। जैसे क्रॉस अप हुआ इनने अप दे दिया, क्रॉस डाउन हुआ इनने क्रॉस डाउन दे दिया। अब यहाँ पर एक चीज की कमी, इसे मैं लॉन्ग शॉर्ट जो भी चाहूँ वो कर सकता हूँ। आपके बदले मैं लॉन्ग लिख दूंगा, शॉर्ट के बदले डाउन के बदले मैं शॉर्ट लिख दूंगा। ये तो एक बेसिक चीज है। अब यहाँ पर एक चीज ये है कि इसने जो मुझे अभी इंडिकेटर दिया है, इनने मुझे रीपेंट इंडिकेटर दिया है। मतलब ये सिग्नल जैसे ही क्रॉस करेगा अप दे देगा और जैसे ही लाइन हटेगी ये डाउन दे देगा। तो मैं चाहता हूं कि भाई मेरा इंडिकेटर रीपेंट ना हो, तो रीपेंट अब मैं क्या करता हूं, इसके अंदर मैं इसके अंदर मैं इस चीज को कॉपी करके ये प्रॉम्प्ट लिख सकता हूं, प्लीज रिमूव रीपेंट। या दूसरा तरीका ये है कि मैं क्या करूंगा, जो प्लॉट शेप है, ये रहा प्लॉट शेप, यहां पर मैं ब्रैकेट के अंदर मैं ये ब्रैकेट ले लेता हूं और इसके अंदर वन डाल दूंगा एंड ये प्लॉट शेप था एंड दूसरे में भी वन डाल दूंगा। अब क्या होगा, जैसे मैं अपडेट चार्ट करूंगा आप देखोगे ये ये प्लॉट शेप अगली कैंडल पे शिफ्ट हो गया। अब आप देखोगे जहां ये क्रॉस ओवर हो रहा है, एज एग्जांपल मैं दिखा देता हूं कहां पर हो रहा था क्रॉस ओवर, हाँ यहां देख, तो आप देख सकते हो इस कैंडल पे क्रॉस ओवर हो रहा था, इनने अगले कैंडल पे कर दिया। It's mean इनने अब मेरा रीपेंट भी रिमूव कर दिया देखने के लिए, बस अभी इनने अलर्ट्स में रिमूव नहीं करा है। तो अलर्ट्स में रिमूव करने के लिए मैं फिर से मैं पाइन एडिटर ओपन करूंगा एंड जो मैंने ब्रैकेट वन लगाया था एंड ब्रैकेट के साथ, तो अब हम क्या करते हैं, अलर्ट जो है वो हमारी ये रही, अलर्ट्स कंडीशन देखोगे ये रही, हम इसके अंदर भी इस चीज को लगा देंगे। इसको लगाने के बाद फिर से हम अपडेट चार्ट कर देंगे। अब चार्ट के अंदर आपको कोई भी अलग चीज नहीं दिखेगी, पर रियलिटी में होगा क्या कि जब ये अलर्ट्स बनेगा, मतलब ये अप बनेगा डाउन बनेगा, जब भी मेरा अलर्ट्स आएगा, तो हमने रीपेंट भी रिमूव कर दिया। ये एक बेसिक थियरी थी जिसके अंदर मैंने आपको chatgpt से कस्टम करना बताया। इस वीडियो को मैं एक घंटे का भी कर सकता हूं, जिसके अंदर मैं आपको ये दिखा दूंगा इसके अंदर टीपीएसएल कैसे लगेगा, पैरेलल कैसे करना है, कोई इंडिकेटर कैसे ऐड करना है, बहुत सारी चीजें जो मैं वन बाय वन करके दिखा दूंगा और एक घंटे की वीडियो बन जाएगी। बट मेरे का जो मोटिव था वो ये था कि मैं आपको दिखाऊं कि आप अगर कस्टम इंडिकेटर बनाना चाहते हैं, आपके माइंड में कोई थियरी चल रही है और आप उसके बिहाफ पे काम करना चाहते हैं, तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। अब क्या है कि अब इसने अलर्ट्स तो बना दिए, ऐड अलर्ट्स पे जाऊंगा और क्लिक करूंगा एंड ये देखोगे जैसे ही मैंने इंडिकेटर का नाम सेलेक्ट करा तो यहाँ पर दो अलर्ट्स आगे क्रॉसिंग अप एंड वंस पर बार डालूंगा तो अब मेरे अलर्ट जब भी ये अप आएगा तो मेरे वैसे ही ट्रेड लग जाएगी अगर मैंने इसके अंदर सेंटेक्स डाल रखा है और वेबहुक ऐड कर रखा है। ऑटोमेशन ट्रेडिंग कैसे करते हैं वो दूसरी वीडियो में बनाया बताया है मैंने, तो होप आपको पता चल गया होगा। इस तरीके से आप कस्टम अलर्ट्स बना सकते हो। ये बेसिक इंडिकेटर बनाया है क्योंकि आपको एक नॉलेज मिले। आप चाहो तो इसके अंदर जो भी आपके माइंड में चल रहा है कि भाई मेरे को कुछ और ऐड करना है, ये मेरा स्टॉप लॉस है, ये मेरा टेक प्रॉफिट, जो भी आपके माइंड में चल रहा है वो chatgpt की हेल्प से कमांड देके आप धीरे धीरे कर सकते हो। एंड धीरे धीरे आप इस तरीके से करके आपको कोड की भी नॉलेज हो जाएगी, तो आप बेसिक नॉलेज भी आप काफी गेन कर सकते हो पाइन स्क्रिप्ट की। Thank you for watching this video and.